नमस्कार दोस्तों, आज है 4 सितंबर 2019 और 4 सितंबर 2019 से करंट अफेयर्स के जितने भी क्वेश्चंस बनते हैं सभी को इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। पूरे वीडियो को बड़े ध्यान से देखना। दोस्तों यहाँ पर आपको पृथ्वी की तीन फोटोज यहाँ पर दोस्तों दिख रही होंगी। जैसे कि आप देख सकते हो उन्नीस सौ सत्तावन में जो पृथ्वी की फोटो आपको दिख रही होगी वो कुछ इस तरीके से आपको दिख रही है, जिसमें कि आप पृथ्वी को बिल्कुल क्लियर तरीके से देख सकते हो। उन्नीस सौ तिरानवे की अगर बात करी जाए तो उन्नीस सौ तिरानवे में ये व्हाइट व्हाइट जो आप यहाँ पर डॉट्स देख रहे हो ये हैं सैटेलाइट्स। क्या होता है कि दुनिया के जितने भी देश हैं हर कोई चाहता है कि स्पेस में वो अपना सैटेलाइट भेज लें, तो उसी के चलते उन्नीस सौ तिरानवे तक पृथ्वी के चारों तरफ इतने सैटेलाइट्स पहुंच चुके थे। इसी तरीके से दोस्तों अगर हम लोग दो हज़ार अठारह की बात करें तो आप कह सकते हो कि आप पृथ्वी को बिल्कुल क्लियर तरीके से नहीं देख सकते हो, क्योंकि इतने ज़्यादा सैटेलाइट्स लॉन्च कर दिए गए हैं कि आप देख सकते हो पूरा जो स्पेस है हमारा वो पूरी तरीके से कैप्चर किया जा चुका है। ऐसे में प्रॉब्लम क्या आ रही है, देखो सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये आ रही है कि जैसे मान लो किन्हीं दो देशों के बीच में, जैसे कुछ बड़े-बड़े देश हैं जैसे कि रसिया हुआ, चाइना हुआ, अमेरिका हुआ, अगर इन दोनों देशों के बीच में आपस में लड़ाई होती है तो अगर स्पेस वॉर जो छिड़ गया तो स्पेस वॉर में क्या होगा कि क्या पता अमेरिका क्या करे कि रसिया के कुछ सैटेलाइट्स को मारकर गिरा दे, तो उनका पूरा संचार व्यवस्था जो होगी वो डैमेज हो जाएगी। इसी तरीके से रसिया भी ऐसा कर सकता है कि वो अमेरिका को धमकी दे सकता है कि मैं तुम्हारे जितने भी सैटेलाइट्स हैं उनको मिसाइल से मारकर गिरा दूंगा। यही चीज़ चाइना भी धमकी दे सकता है। तो कोई भी देश किसी से आज की डेट में दबना नहीं चाहता है। सो गाइस यहाँ पर क्या है कि कोई भी देश आज की डेट में दबना नहीं चाहता है। इस वजह से चूंकि अभी अमेरिका और चाइना के बीच में आपको भी पता होगा ट्रेड वॉर चल रही है, और अमेरिका नहीं चाहता है कि चाइना उसको ऐसी धमकी दे कि वो स्पेस में आपको बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचा सकता है। जिसको लेकर हमारा सबसे पहला क्वेश्चन देखो क्या बना है कि हाल ही में किस देश ने अंतरिक्ष युद्ध के लिए, यानी कि स्पेस में जो युद्ध होता है, अंतरिक्ष युद्ध के लिए समर्पित एक स्पेस कमांड जिसका नाम है स्पेस कॉम की स्थापना करी है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा कि अमेरिका ने अभी रिसेंट में अंतरिक्ष युद्ध के लिए समर्पित एक स्पेस कमांडो, स्पेस कमांड जो होती है स्पेस कॉम नाम से स्थापित करी है। तो अमेरिका इसका राइट आंसर हो जाएगा। ये जो स्पेस कमांड उसने स्थापित करी है इसका उद्देश्य होगा कि अगर स्पेस में कभी भी अचानक से फाइट छिड़ जाती है, युद्ध छिड़ जाता है, तो उस केस में वो अपने सैटेलाइट्स की रक्षा करेगा और दूसरे देशों पर अटैक करेगा। ये उसका उद्देश्य होगा। यहाँ पर ये वाली फोटो आप देख सकते हैं कि इस समय क्या कंडीशन हो रखी है, सारे पृथ्वी के चारों तरफ कितने ज़्यादा सैटेलाइट्स हैं, और ऐसा लगता है कि अगला जो युद्ध होगा, अगली पीढ़ी का जो वॉर होगा वो स्पेस वॉर ही होगा। तो इसी के चलते अमेरिका ने इसको इस्टेब्लिश किया है। आगे चलते हैं, यहाँ पर आपको दिखाते हैं, क्योंकि ऐसा करने के बाद में ये जो स्पेस कमांड है ये पेंटागन का ग्यारहवां पूर्ण कमांड सिस्टम बना है। तो ये भी आप याद रखेंगे पेंटागन का कौन सा पूर्ण कमांड बना है, तो ग्यारहवां पूर्ण कमांड ये बना है पेंटागन का। अब दोस्तों आपको बता दें ये पेंटागन क्या है। पेंटागन जो है ये अमेरिका में स्थित एक बिल्डिंग है जिसको पूरे अमेरिका का डिफेंस डिपार्टमेंट बोला जाता है, headquarter of the United State of department of defence. तो इसमें जितने भी सेना होती है उन सभी के मुख्यालय यहाँ पर है और ऐसा माना जाता है कि दुनिया के सबसे बड़े ऑफिस में इसका नाम आता है और एक बार में डेली चौबीस हजार एम्प्लॉय यहाँ पर काम करते हैं। तो ये आप इसका फोटो भी देख सकते हैं। इसका आकार जो शेप है ये पेंटागन शेप में है, इस वजह से इसको पेंटागन के नाम से जाना जाता है। आगे चलते हैं। दोस्तों कई दिनों से आप लोग सुन रहे होंगे कि चाइना में इस समय लोग बहुत ज़्यादा प्रदर्शन कर रहे हैं और लगभग मैं यहाँ पर अगर बता, आपको बताऊं तो तीन से चार महीने लगातार हो गए हैं या कह सकते हो दो तीन साल से ये चीज़ चल रही थी, लेकिन पिछले तीन से चार साल में चाइना में बहुत ज़्यादा इस तरीके के आंदोलन चल रहे हैं, जिसमें कि आप देख सकते हैं किस तरीके से आग लगाई जा रही है, लोग सड़कों पर उतर आए हैं सरकार के खिलाफ में। एक्चुअल में इसके इस ऊपर बना है आज का क्वेश्चन। तो यहाँ पर क्या है, ये जो चाइना की पब्लिक है ये चाइना में डेमोक्रेसी की डिमांड कर रहे हैं। डेमोक्रेसी क्या होती है? डेमोक्रेसी होती है जिसमें कि जो सरकार होती है उसका चुनाव जनता के द्वारा किया जाता है, जैसा कि भारत में होता है। भारत में जब आप वोट डालने जाते हो तब जाकर पीएम बनते हैं, ठीक है। उसी तरीके से चाइना भी चाहती है कि हमको भी अधिकार दिए जाएं, चाइना में डेमोक्रेसी लाई जाए। तो यहाँ पर देखो आज का क्वेश्चन क्या बना है वो समझते हैं। क्वेश्चन ये बना है कि हांगकांग में लगातार चल रहे विरोध प्रदर्शनों के बीच में चाइना की कौन सी नीति प्रणाली जो है वो फिर से चर्चा में आ गई है। तो देखो हर देश में कुछ ना कुछ कह सकते हो कुछ कलेश होता है। इसी तरीके से चाइना के साथ में जो प्रॉब्लम चल रही है वो है एक देश दो प्रणाली। ऑप्शन बी यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा कि ये जो पूरा विरोध विरोध प्रदर्शन हो रहा है इसका सबसे बड़ी जो जड़ है वो है एक देश दो प्रणाली। एक्चुअल में इसका रीजन क्या है वो मैं आपको बताता हूँ, ध्यान से समझना बहुत इंपॉर्टेंट मैटर है। देखो चाइना के साथ में लगा हुआ, सबसे पहले मैं आपको चाइना का मैप दिखाता हूँ। देखो भारत से ऊपर जिस तरीके से आप देखोगे ये चाइना आपको दिख रहा है। ये टॉपिक आपके लिए समझना इस वजह से भी जरूरी है कि चाइना में जो इस समय विरोध प्रदर्शन चल रहा है उससे अमेरिका को फायदा मिलेगा और इंडिया को भी इससे फायदा मिलेगा, ठीक है। क्योंकि चाइना जो है अमेरिका, अभी अमेरिका के साथ में उसका वैसे भी ट्रेड वॉर चल रहा है, तो अगर वो अमेरि जो, जो चाइना है इस चीज़ में मात खाएगा तो अमेरिका उसको पूरी तरीके से दबा देगा और भारत को भी इसमें फ़ायदा होगा। अब यहाँ पर आप देखेंगे ध्यान से, ये रहा चाइना का मैप। तो चाइना से बिल्कुल नीचे की तरफ में जुड़ा हुआ एक जगह है जिसका नाम है गुआनझाओ, ठीक है। इस जगह के नीचे में स्थित है हांगकांग। इसको अगर हम लोग और जूम करके देखें तो हांगकांग आपको कुछ इस तरीके से दिख रहा होगा।
एक्चुअल में ये चाइना की ज़मीन से बाहर स्थित एक आइलैंड है। यहाँ पर आपने देखा होगा नीचे की साइड में बहुत सारे छोटे छोटे आइलैंड्स आपको यहाँ पर दिख रहे होंगे, उन्हीं में से एक आइलैंड है हांगकांग। तो ये जो छोटा सा आइलैंड है हांगकांग, इस पर पहले ब्रिटेन का शासन हुआ करता था। चाइना उसके बगल में था। चाइना का इस वाले रीजन से कोई भी मतलब नहीं था। ब्रिटेन पूरी तरीके से इस रीजन पर कब्जा जमाए हुआ था। उसके बाद में हर हर देश चाहता था कि इस पर उसका कब्जा हो जाए, चाइना भी इसी फिराक में था। इसके बाद में दूसरे वर्ल्ड वर्ल्ड वॉर के टाइम में टाइम पे यहाँ पर देखो ब्रिटेन ने यहाँ पर लगभग 150 साल तक यहाँ पर उसने शासन किया था। उसके बाद में दूसरे वर्ल्ड वार के टाइम पे यहाँ पर जापान ने अपना शासन स्थापित कर लिया था। तो इस तरीके से ये जो इस पे जगह थी, ये एक तरीके से बहुत बड़ा व्यापार का केंद्र भी बन चुकी थी, क्योंकि इस तरीके से इसका रूट भी था कि चाइना के जो लोग हैं वो धीरे धीरे इस रीजन की तरफ आकर्षित होने लगे। ठीक है, इसके बाद में क्या किया ब्रिटेन ने, जब ये सोचा कि चाइना चाइना के लोग यहाँ पर मूवमेंट कर रहे हैं, बाकी सारे देश भी यहाँ पर नज़र बनाए हुए, तो इसने क्या किया, इस पूरे रीजन को यानी कि हांगकांग को ब्रिटेन ने चाइना को निन्यानवे साल की लीज पर दे दिया कि निन्यानवे साल तक आप इस पर लीज पर रह सकते हो। लेकिन जब ये निन्यानवे साल का टाइम पूरा होने को आया था तो क्या हुआ कि जब यहाँ के लोग हैं जिनको समझ में आया कि निन्यानवे साल पूरे होने वाले हैं, अब हम क्या करते हैं, अब हम लोग विरोध प्रदर्शन शुरू करते हैं। तो यहाँ के लोगों ने धीरे धीरे डिमांड करना शुरू कर दिया कि अब भैया हमको डेमोक्रेसी चाहिए इस पूरे रीजन में। तो चाइनीज सरकार ने क्या किया, ऐसे लोगों को जो लोग डेमोक्रेसी की डिमांड कर रहे थे उनको मारना पीटना शुरू कर दिया, उनको देशद्रोही बोलना शुरू कर दिया, उनको जेल में डालना शुरू कर दिया। तो बाकी बचे लोगों ने देखा कि चूंकि हम अपना हक मांग रहे हैं और इसके बावजूद भी चाइना सरकार हमको बराबर दबाती जा रही है, इस वजह से ये छोटा सा विद्रोह एक बड़ा रूप लेकर सामने आ गया, जिसमें कि इस रीजन में जितने भी लोग हैं वो अपने आप को चाइनीज नहीं मानते हैं, वो चाहते नहीं कि वो चाइनीज कहे जाएं और वो अपनी एक अलग पावर चाहते हैं, डेमोक्रेसी चाहते हैं। तो इसको लेकर ये क्वेश्चन बना था। एक बार फिर से बता दें, यहाँ पर इसमें इसको ये चीज़ एक देश दो प्रणाली इस वजह से भी बोला गया है क्योंकि पूरे चाइना में अलग रूल चलता है और हांगकांग के हिसाब से रूल को चेंज कर दिया गया है। इस वजह से एक देश में दो प्रणाली जो होती है वो नहीं सस्टेन कर सकती। इस वजह से ये जो पूरा मैटर हुआ है इसके बारे से दोस्तों एक छोटे से वीडियो में आप लोगों को बहुत सारी इंफॉर्मेशन मैं आपको प्रोवाइड कराता हूं। आप सभी लोगों से रिक्वेस्ट है, हर एक वीडियो बहुत मेहनत से तैयार होता है, सभी लोगों से रिक्वेस्ट है कि सभी लोग मुझे मुझे मोटिवेट करने के लिए वीडियो को लाइक करें और जितने भी आपके साथ में व्हाट्सएप पर आपके दोस्त जुड़े हुए हैं जो कि तैयारी कर रहे हैं, सभी के साथ में इस वीडियो को शेयर जरूर किया करें। उससे क्या होगा, आपका कोई भी पैसा नहीं लगेगा, मुझे मोटिवेशन मिलेगा इसी तरीके से और डिटेल वीडियोस बनाने के लिए और इसको पूरे महीने तक कंटिन्यू करने के लिए। अगला क्वेश्चन चलते हैं।
करंट अफेयर्स का अगला क्वेश्चन बना है विराट कोहली को लेकर। देखो, विराट कोहली ने कितने टेस्ट मैच को जीतकर सबसे सफल कप्तान होने का दर्जा हासिल कर लिया है? तो विराट कोहली से पहले अगर बात करी जाए तो टेस्ट क्रिकेट में एम एस धोनी नंबर वन पर थे। एम एस धोनी को पछाड़ कर विराट कोहली नंबर वन बन गए हैं क्योंकि उन्होंने अट्ठाईस, ट्वेंटी एट यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा, 28 टेस्ट मैच जीतकर इस रिकॉर्ड को अपने नाम पर कर लिया है। तो ऑप्शन ए यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं साफ साफ विराट कोहली का फोटो देख सकते हैं, उन्होंने जिसको पीछे किया है एम एस धोनी का भी फोटो देख सकते हैं। तो एक तो प्रश्न हो गया कि सबसे सफल कप्तान अगर टेस्ट क्रिकेट में कोई बना है इंडिया की तरफ से तो वो बने हैं विराट कोहली। कितने टेस्ट मैच जीतकर? 28 टेस्ट मैच जीतकर। अगर आपसे पूछा जाए किसको पछाड़कर बने हैं तो राइट आंसर हो जाएगा एम एस धोनी को पीछे करके विराट कोहली आगे बढ़े हैं। ठीक है, तो एक प्रश्न में कम से कम पाँच से छह चीजें हम लोग सीखते हैं। इसी वजह से कहता हूं आप लोग ध्यान से वीडियो को शेयर करते रहें सो that motivation मिलता रहे। गर्मी में मोटिवेशन की बहुत ज़रूरत होती है क्योंकि बड़ी मेहनत से ये वीडियोस बनते हैं। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। आप सभी लोगों के लिए खुशखबरी है और पाकिस्तान के लिए बड़ी दुख की घटना खबर है। हाल ही में भारतीय वायुसेना में कितने अपाचे लड़ाकू विमान, लड़ाकू हेलीकॉप्टर को शामिल किया गया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा भारतीय वायुसेना ने अभी रिसेंट में आठ नए अपाचे लड़ाकू हेलीकॉप्टर को भारतीय वायुसेना में शामिल किया है। तो ए ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा। यहाँ पर आप अपाचे हेलीकॉप्टर का फोटो भी देख सकते हैं। अगर आपसे पूछा जाए भारत ने इसको किस देश से खरीदा है, ये वाला प्रश्न एग्जाम में जरूर पूछा जाता है, तो आंसर करोगे इसको भारत ने अमेरिका देश से खरीदा है। और आपको ये बता दूं इस समय, इस समय पूरी दुनिया में सबसे खतरनाक अगर कोई लड़ाकू विमान है तो वो यही अपाचे हेलीकॉप्टर है। इससे बड़ा लड़ाकू विमान अभी तक पूरे विश्व में नहीं है। इवन अमेरिका जो है वो इस समय इसी फाइटर प्लेन्स का यूज कर रही है। अमेरिका ने जो इराक पर और अफगानिस्तान पर हमले किए थे वो इसी हेलीकॉप्टर्स की मदद से किए थे। अब इसमें ऐसा क्या खास है जिसकी वजह से ये दुनिया का सबसे ज़्यादा खतरनाक लड़ाकू विमान माना जाता है? दुश्मन इसको देखकर पसीने छोड़ जाते हैं क्योंकि इस हेलीकॉप्टर की मारक क्षमता बहुत ही ज़्यादा है। साथ ही साथ में ये किसी भी मौसम में काम कर सकता है, गर्मी सर्दी बरसात हर समय इसको, इसको बराबर अपने पोटेंशियल से लड़ता है। साथ ही साथ में ये अगर दिन हो तब तो अच्छा परफॉर्मेंस देता ही, साथ ही रात के अंधेरे में भी ये बहुत अच्छे तरीके से अटैक करता है। तो कुल मिलाकर कह सकते हो भारत ने इसको पाकिस्तान से सटा हुआ जो बॉर्डर है यानी कि पठानकोट के आसपास में, पठानकोट एयर जो बेस इसका है वहां पर इसको तैनात किया है, जिसका मतलब सीधा साफ है कि पाकिस्तान के नाक में दम करने के लिए भारत ने इन अपाचे हेलीकॉप्टर्स को वहां पर तैनात किया है। तो ऑप्शन देखकर यहाँ पर आंसर बताएंगे कितने आठ अपाचे लड़ाकू विमान जो है वो अमेरिका से भारत को डिलीवर हो चुके हैं।
करंट अफेयर्स का अगला क्वेश्चन बनेगा, हाल ही में किस राज्य सरकार ने किसानों का सैंतालीस सौ पचास करोड़ रुपए का ऋण माफ करने की घोषणा कर दी है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा हरियाणा। ऑप्शन बी यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा कि हरियाणा सरकार ने किसानों का सैंतालीस सौ पचास रुपए करोड़ रुपए माफ करने का आदेश दे दिया है। करंट अफेयर्स का अगला क्वेश्चन बना है कि आईआईटी खड़गपुर ने किसके साथ मिलकर national artificial intelligence resource portal launch किया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आईआईटी खड़गपुर ने अमेजन वेब सर्विसेज के साथ मिलकर national artificial intelligence resource portal launch करने की घोषणा कर दी है। तो यहाँ पर आपको एक फोटो भी दिखाना चाहूंगा जिसमें कि आप देख सकते हो अमेजन वेब सर्विसेज के साथ में आईआईटी खड़गपुर का फोटो देख सकते हैं। फोटो इस वजह से लगाता हूं सो that लंबे समय तक आप चीजों को याद रख सको। तो ये आईआईटी खड़गपुर ने अमेजन वेब सर्विसेज के साथ मिलकर क्या बनाया है? National artificial intelligence resource portal launch करने की घोषणा कर दी है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में कहां पर नमस्ते पैसिफिक एक इवेंट है जिसका आयोजन किया गया है? तो देखो भारत के राजधानी दिल्ली में, ऑप्शन सी यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा। दिल्ली में नमस्ते पैसिफिक नाम का एक इवेंट है जिसको आयोजित किया गया है। इस इवेंट में कौन-कौन से देशों ने भाग लिया है? तो इस इवेंट में Australia, New Zealand, Papua New Guinea तथा फिजी जैसे कई और देशों ने इसमें पार्टिसिपेट किया है। इसका उद्देश्य क्या है? इसका उद्देश्य है ये जो देश हैं जिन लोगों ने, जिस देशों ने इसमें पार्टिसिपेट किया है उनकी सांस्कृतिक कार्यक्रम का आयोजन किया गया था। मतलब उस देश की जो कल्चर होती है, उसकी संस्कृति होती है, उसको भारत से अवगत कराने के उद्देश्य से इस इवेंट को दिल्ली में ऑर्गेनाइज किया गया है। तो एक बार फिर से देख लेना, नमस्ते पैसिफिक जो इवेंट है, ये जो उत्सव है, इसको दिल्ली में ऑर्गेनाइज किया गया है। दोस्तों अब आपको बहुत ही मजेदार करंट अफेयर्स करवाने वाला हूँ। ये वाला क्वेश्चन, इस वाले क्वेश्चन में क्या है कि एक देश है जिसकी जो कैपिटल है वो पानी में डूबकर खत्म होने वाली, यानी कि उस देश की उस कैपिटल जो है एक पूरा शहर सा मान सकते हो वो पानी में डूबने वाला है। इस वजह से वो देश जो है अपनी कैपिटल को शिफ्ट कर रहा है। बड़ी मजेदार चीज है, समझना इसको। हाल ही में किस देश के प्रेसिडेंट द्वारा की गई एक घोषणा के अनुसार बोर्नियो द्वीप के पूर्वी कालीमंतन प्रांत को किस देश की नई राजधानी बनाया जाएगा? तो यहाँ पर देखो इस, इसका राइट आंसर हो जाएगा इंडोनेशिया। ऑप्शन ए यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा। इंडोनेशिया देश की में जो उनकी कैपिटल है उसको शिफ्ट कर दिया जाएगा बोर्नियो द्वीप के पूर्वी कालीमंतन प्रांत में। तो यहाँ पर पूरी चीज़ को मैप में आपको समझाना चाहूँगा। अगर आप सबसे पहले इंडोनेशिया को वर्ल्ड के मैप में देखना चाहोगे तो ये पूरा रीजन जो है ये इंडोनेशिया के नाम से जाना जाता है।
तो इंडोनेशिया बेसिकली बहुत छोटे छोटे आइलैंड से मिलकर बना हुआ एक देश है। आइलैंड क्या होते हैं? आइलैंड वो जगह होती है जो चारों तरफ से पानी से घिरी होती है। पानी के पानी के अंदर डूबने में कभी भी मतलब उसको डूब सकता है। तो अभी क्या हो रहा है, जैसे जैसे मौसम में चेंजेस आ रहे हैं तो इनकी जो कैपिटल है जिसका नाम है जकार्ता, ये थी सबसे पहले उनकी कैपिटल, यहाँ पर आपको दिख रही होगी। तो ये छोटी सी जगह पर स्थित है, चारों तरफ पानी भरा था। मौसम बदलने के कारण क्या हुआ कि पानी का स्तर बढ़ने लगा, तो ये चीज़ जो है ये पानी में धीरे धीरे डूब रही है और बहुत जल्दी पूरी तरीके से डूब जाएगी। तो इन्होंने जो अपनी कैपिटल को शिफ्ट कर रहे हैं वो कहाँ करेंगे? तो इस पूरे रीजन में अगर आप देखोगे ये छोटी छोटी जगह यहाँ पर करने से कोई फायदा नहीं। ये वाला आइलैंड जो आप देख रहे हैं इस जगह पर शिफ्ट करने की घोषणा यहाँ पर करी गई है। ठीक है, तो यहाँ पर आपको बता दूं इंडोनेशिया की इस समय की जो कैपिटल है वो है जकार्ता। इंडोनेशिया के प्रेसिडेंट का नाम है जोको विडोडो, जिन्होंने इस चीज की घोषणा करी है। अगला क्वेश्चन है, भारत में राष्ट्रीय पोषण माह किस रूप में किस महीने की घोषणा करी गई है? तो यहाँ पर देखो सितंबर 2019 को राष्ट्रीय पोषण माह के रूप में मनाने की घोषणा करी गई है। तो ऑप्शन सी यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा। यहाँ पर आप इसका फोटो भी देख सकते हैं। सितंबर है राष्ट्रीय पोषण माह, हर घर पोषण और पोषण का त्योहार पहुंचे। इसका उद्देश्य क्या है? इसका उद्देश्य साफ साफ आपको पता चला, पोषण का मतलब होता है कि जो छोटे बच्चे हैं उनमें कुपोषण ना हो, उनको प्रॉपर तरीके से फूड मिले, वो स्वस्थ रहे, इसी उद्देश्य से इस पर्व को मनाया जाता है। अलग अलग सरकार छोटे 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 कार्यक्रम आयोजित करती हैं जिसमें गरीब बच्चों को प्रॉपर तरीके से डाइट दिया जाता है, सो that वो देश के विकास में कुछ काम आ सके। तो यहाँ पर इसका जो सब्जेक्ट है वो है पूरक आहार। ठीक है, आगे चलते हैं। करंट अफेयर्स का अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किसने पूरे देश में elector verification programme EVP launch किया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा हाल ही में निर्वाचन आयोग ने। ऑप्शन सी सही हो जाएगा, ऑप्शन सी यहाँ पर सही हो जाएगा। निर्वाचन आयोग ने इलेक्टर वेरिफिकेशन प्रोग्राम को लॉन्च किया है। तो ये जो प्रोग्राम है ईवीपी, इलेक्टर वेरिफिकेशन प्रोग्राम, इसमें करना क्या होगा? इसमें करना ये होगा, चूंकि चुनाव हो चुके हैं तो अब क्या होगा, फिर से जो जो पूरा चुनाव आयोग का जो डेटाबेस था उसमें एक एक वोटर को वेरीफाई किया जाएगा। जितने भी परिवार हैं, फैमिली है, उनके जो सबसे बड़े मेंबर को एक यूजर आईडी और पासवर्ड प्रोवाइड करा जाएगा। तो उसमें उसको, उसको डिजिटली अपनी सारी इंफॉर्मेशन इंटर करनी पड़ेगी। साथ ही साथ में उसके परिवार में कौन-कौन से लोग हैं सभी की एंट्री उसको वहां पर देनी पड़ेगी, सो that जो डेटा होता है इलेक्शन कमीशन के पास में उसको और अच्छा किया जा सके। तो दोस्तों ये तो थे आज के क्वेश्चन। शुरू करते हैं आज का क्विज। आज का सबसे पहला क्वेश्चन कि श्रीलंका के किस क्रिकेटर ने टी ट्वेंटी में सबसे ज्यादा विकेट बनाने लेने का रिकॉर्ड बना दिया? प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को हाल ही में, यहाँ पर स्क्रीन ओके, मोदी जी को हाल ही में किसके द्वारा भारत स्वच्छ भारत अभियान के तहत एक सम्मान प्रदान किया जाएगा? Thank you for watching this video.